Shivani Singh from examination हम डिस्कस करेंगे। और गाइज आज फिर से आपके बीच में जो है मैं रूबरू हूँ यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन एक जीके का सेशन लेके, और यहाँ पे जो है हमारा बहुत ही बेस्ट जो कि gk trick के माध्यम से मैं आपको पढ़ाती हूँ कंटिन्यू। और मैं आपको बता दूँ आज हमारा बहुत ही बेस्ट यहाँ पे एक सेशन होने वाला है और इसमें बेस्ट सेशन रहेगा कि G20 group, G20 group में कौन कौन से देश है भाई, कैसे याद करिए भाई, ठीक है, कैसे याद करें कैसे नहीं याद करना। तो देखो आप लोग, ठीक है, कोई भी यहाँ पे जो है दिक्कत नहीं होनी चाहिए और कोई भी आपको घबराने की बात नहीं है भाई, मैं हूँ ना, मैं याद कराऊंगी। देखो कैसे याद करना है, ट्रिक है भाई। गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है। वाह क्या बात है, गुरुजी जो सीता है ना, सुना है तुमने, गुरुजी जो सीता है ना वो अब S S C F C I में जॉब करती है। इस तरीके से ये आपको एक पॉइंट्स याद रख लेना है। अब देखो हम इसमें, ठीक है भाई, जो ये गुरुजी सीता अब S S C F C I में, ठीक है, ये हमारे सारे वर्ड्स यहाँ पे आएंगे, लेकिन जॉब करती है ये यहाँ पे साइलेंट है। लेकिन अब ये पूरी यहाँ पे एक अच्छी आपके लिए ट्रिक बनाने के लिए ये हमने इसमें तीन वर्ड्स जोड़ दिए। तो देखो गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है, तो भाई देखते हैं कि भाई कौन कौन सी यहाँ पे जो है जॉब कर रहे हैं। चलो तो G20 में कौन कौन से यहाँ पे जो है देश है हम यहाँ पे जानेंगे अच्छे से। तो देखो गुरुजी, सबसे पहले गुरु को लो, सबसे पहले लो जी you are you गुरु। गुरु में जी है ना, जो जी, जी से क्या बनेगा जर्मनी। इंग्लिश में याद करो, इंग्लिश में, हिंदी में तो मैंने लिखा हुआ है ऐसे ही। जर्मनी, जी से क्या बनेगा जर्मनी, है ना, जी तो उठाओ। यू लो भाई, यू से यूएसए, यू से क्या है यूएसए, यू से क्या बनेगा यूएसए यानी कि अमेरिका। फिर है यहाँ पे गुरु में आर, गुरु में क्या है आर, आर से क्या बनेगा रूस, आर से क्या बनेगा रूस यानी कि रसिया। ये, ये यहाँ पे उठाओ आर, यहाँ पे ये आर रशिया। फिर यहाँ पे उठाओ गुरु, गुरु में यू लो, यू, यू से क्या बनेगा यूनाइटेड किंगडम, यू से क्या बनेगा यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूनाइटेड किंगडम। ओके, तो भाई गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है, गुरुजी सीता अब S S C F C I में, ठीक है। तो भाई गुरु तो हुआ यहाँ पे जी से जर्मनी, यू से यूएसए, आर से रशिया और यू से यूनाइटेड किंगडम। गुरु जी, अब जी को ले लो पूरा, अब जी को ले लो, देखो जी से जे उठाओ, जी से क्या बनेगा जापान, जे से क्या बनेगा जापान, जापान भी यहाँ पे जो है ये G20 का एक सदस्य है। फिर जापान में, ठीक है, जो जी है ये जी में क्या है आई है, आई से क्या बनेगा अपना भारत, इंडिया, होनहार, ये तो हमें याद रखना है, इसको तो नहीं छोड़ना है। तो भाई गुरुजी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब सीता को उठा लो, अब किसको उठा लो भाई सीता को उठा लो भाई, घर से मत उठाना वरना मार बहुत पिटेगी तुम लोगों को। अब सीता को उठाओ भाई, सीता, ठीक है। तो भाई देखो Sita S I T A, Sita में जो एस है, एस से क्या बनेगा सऊदी अरब, एस से हर एक वर्ड से आपको स्टार्टिंग का वर्ड मिलेगा। सीता एस से बनेगा सऊदी अरब, आई, आई से बनेगा इंडोनेशिया, है ना, टी, टी से बनेगा तुर्की, और भाई जो सीता है, सीता में जो ए है, ए से बनेगा क्या ऑस्ट्रेलिया, ए से क्या बनेगा ऑस्ट्रेलिया। तो भाई सीता, सीता से क्या बने सऊदी अरब बना और इंडोनेशिया बना और तुर्की बना, और भाई जो लास्ट में ए है ना, इससे क्या बना ऑस्ट्रेलिया बना। इस तरीके से हमें याद रखना है।
अब देखो यहाँ पे गुरुजी सीता, अब उठाना है अब S S C F C I में, अब उठाओ अब ए और बी, चलो इसे देखते हैं ए और बी से यहाँ पे कौन कौन से वर्ड बनते हैं अब, ठीक है, अब उठाना है अब, तो देखो ए से बनता है अर्जेंटीना, अर्जेंटीना, ए से क्या बनेगा अर्जेंटीना, और बी से बनेगा ब्राज़ील, बी से क्या बनेगा ब्राज़ील। हिंदी में मैंने ऐसे लिखे हुए हैं लेकिन हमें इंग्लिश के फॉर्म में ही याद करना है, ओके। तो भाई अब यहाँ पे हो चुका है, अब हमें यहाँ पे क्या उठाना है, एस एस सी उठाना है पूरा। चलो अब यहाँ से एस एस सी ले लो, अब यहाँ से क्या ले लो भाई, पूरा एस एस सी ले लो, अब यहाँ से क्या ले लो, एस एस सी ले लो। एस से क्या बनेगा, साउथ अफ्रीका बनेगा, एक एस से तो साउथ अफ्रीका बनेगा, एक एस से साउथ कोरिया बनेगा। याद रखना है, कंफ्यूजन नहीं रहना है। एक से बनेगा साउथ अफ्रीका, यानी कि यहाँ पे आप इसको कह सकते हैं जो साउथ अफ्रीका है, ठीक है, साउथ को क्या बोलते हैं, नॉर्थ साउथ साउथ, ठीक है, बताओ। तो भाई देखो एक जो साउथ है यानी कि दक्षिण, यहाँ पे तो होगा दक्षिण अफ्रीका, यहाँ पे दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया, ठीक है, ये बनेगा साउथ कोरिया यानी कि दक्षिण कोरिया, हिंदी में ये होगा आपका, और हमें इंग्लिश के फॉर्म में याद रखना है। अब एस एस सी, अब यहाँ पे जो है एस एस में सी बचा, सी से क्या बनेगा कनाडा, सी से क्या बनेगा कनाडा बनेगा, सी से क्या बनेगा कनाडा। अब देखो यहाँ पे एस एस सी हुआ, अब यहाँ पे उठाओ एफ सी आई, अब क्या उठाओ एफ सी आई, अब क्या लेना है एफ सी आई लेना है, अब क्या लेना है भाई एफ सी आई लेना है। अब यहाँ से ये पूरा एफ सी आई ले लो, ठीक है, अब क्या ले लो एफ सी आई ले लो, एफ उठाओ, एफ से बनेगा फ्रांस, है ना, जो मैं बता रही हूँ ना इसके स्टार्टिंग के ही वर्ड से यहाँ पे हमारी कंट्री का नाम बनेगा, ठीक है। एफ से बनेगा फ्रांस, और सी जो सी है ना, सी से बनेगा चाइना, जो आई है आई से बनेगा इटली, आई से क्या बनेगा इटली बनेगा, आई से क्या बनेगा इटली बनेगा। अब यहाँ पे लेना है मे, अब क्या लेना है मी लेना है, एम ई मी लेना है, अब क्या लेना है एम ई लेना है मी, है ना। यहाँ से उठाओ मेक्सिको, ठीक है, एम से उठाओ सीधा मेक्सिको, ठीक है, और भाई ई से उठाओ सीधा यूरोपियन यूनियन संघ, यानी कि इसको कह सकते हैं हम यूरोपीय संघ। अब यहाँ से ई से उठाओ यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ, ठीक है। तो भाई ये यहाँ पे हमारे G twenty group, G twenty group के कंट्रीज थे भाई जी ट्वेंटी में, है ना, कितने यहाँ पे ट्वेंटी जो है कंट्रीज है, कौन कौन सी है, क्या नाम है भाई, बीस को हम यहाँ पे कैसे याद रखें। तो भाई देखो यहाँ पे एक छोटी सी ट्रिक है, बस इसे याद रखना है कि गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है। भाई देखो है ना, कोई सीता है, है ना, आप बता रहे हैं बड़े चाव से कि गुरुजी अब जो सीता है ना वो S S C F C I में क्या करती है, जॉब करती है, ठीक है। तो हमें तो कैसे याद रखना है, देखो हमने यहाँ पे गुरु उठाया भाई, है ना, देखो गुरु जी से बना जर्मनी, ओके, पहला ही वर्ड है ना जी और जी, ध्यान से। फिर यू, यू को उठाए, यू से पहली बार यहाँ पे वर्ड है यूएसए, इंग्लिश की फॉर्म में याद करना है। फिर गुरु, गुरु में आर, आर से यहाँ पे रशिया यानी कि रूस, आर से क्या बना रूस। फिर यू, यू से यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। फिर गुरु जी, जय, जे से क्या बना जापान, जे जे पहला ही वर्ड आएगा, पहला ही वर्ड आई से अपना क्या बनेगा इंडिया। गुरु जी अब, अब यहाँ पे जो है सीता, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, सीता, ये पूरा वर्ड है सीता, है ना। गुरुजी सीता अब एफ सी आई नहीं, गुरुजी सीता अब S S C F C I में क्या करती है, जॉब करती है। तो भाई सीता एस से बनेगा सऊदी अरब और आई से इंडोनेशिया बनेगा, टी से तुर्की बनेगा, ए से ऑस्ट्रेलिया बनेगा। अब यहाँ पे था अब, अब से बनेगा ए से अर्जेंटीना और बी से ब्राज़ील बनेगा। अब भाई एस एस सी को लेना है, एस सी साउथ अफ्रीका, यानी कि यहाँ पे आप कह सकते हैं दक्षिण अफ्रीका, और यहाँ पे साउथ कोरिया दक्षिण कोरिया, भाई दक्षिण अफ्रीका और दक्षिण कोरिया दोनों, ठीक है। और फिर सी है भाई, सी से कनाडा। फिर है एफ सी आई, एफ से बनेगा फ्रांस, सी से बनेगा चाइना, आई से बनेगा इटली। फिर लास्ट में है एम ई में, एम ई यानी कि Mexico and European Union, okay. इस तरीके से हमें यहाँ पे G-20 के ट्वेंटी ग्रुप याद रखने हैं कि भाई ये कौन कौन से देश है, है ना, जो कि G-20 में शामिल है। भाई अपना इंडिया भी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। सो गाइज वाकई ये ट्रिक आपको बेस्ट लगी होगी। अगर आपको ये ट्रिक वाकई ही बेस्ट लगी है सो प्लीज़ आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमें, हमें बेस्ट लगी है। और फिर नेक्स्ट सेशन में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके वाली मैं यहाँ पे आपके सामने, ठीक है, एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक लेके आती हूँ। सो गाइज तब तक के लिए आप थोड़ा हंसते मुस्कुराते रहिए और हाँ अच्छे से भाई कढ़ी चावल खाते रहिए, कढ़ी बहुत फेवरेट है हम लोगों की, ठीक है। और तुम, तुम लोगों को भी बताना क्या फेवरेट है तुम लोग यहाँ पे कमेंट बॉक्स में। लेकिन हाँ भाई देखो सबसे मेन यहाँ पे पॉइंट से पढ़ते रहो अच्छे से और जी के आप हम पे छोड़ दो, हम आपको ट्रिक के माध्यम से सब कुछ याद कराएंगे, अपनी खुद की भी एक लॉन्ग लॉन्ग वाली भी ऐसे बनाएंगे, सब कुछ याद करेंगे, ठीक है। सो देखो ये भी इंपॉर्टेंट रहता है कि G-20 ग्रुप में भाई ऐसे ऑप्शन दिए जाते हैं और उसमें पूछ लेता है कि अब देखो एक बहुत ही जो है छोटा सा यहाँ पे क्वेश्चन है ये, और अगर हम ऐसे क्वेश्चंस को भी याद नहीं रखेंगे, गलत कर देंगे तो फिर भी सिलेक्शन कैसे होगा, ठीक है। तो हमें सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। अब याद करना कैसे भाई, देखो हर एक चीज़ों को आप याद नहीं कर सकते भाई, क्या क्या याद करे बंदा, करंट अफेयर रटे या जीके रटे या फिर मैथ्स को करे या फिर हिंदी करे, क्या क्या करे। तो भाई जीके को आप इस तरीके से याद करो ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। तो हर एक ट्रिक आप अपनी नोटबुक में नोट करते जाना, बहुत ही बेहतरीन। और हाँ वाकई ही आपको pdf भी हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी हूबहू, तो वहाँ पे भी आप इसको ज्वाइन कर लेना भाई। G-20, ठीक है, G-20 ग्रुप ये ट्रिक है भाई। गुरुजी सीता अब S S C F C I में जॉब करती है, ध्यान से सुन लो कान खोल के, तुम लोगों को भी करनी है, ठीक है। चलो अब मिलते हैं फिर भाई नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थोड़ा हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और अपने अच्छे रहो फ्रेंड्स, ठीक है। चलो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।